आपको इसलिए लेके आता हूँ ताकि मैं आपको बता सकूँ कि मैंने इसके बारे में कितनी बार बताया साइद अगर आपने देखा होगा तो एक अच्छी आपको इंकम मिल सकती है इसलिए मैंने अपने यूटूब चैनल का रखा नाम फास्ट वेल्थ क्रियेशन इंडिया स्टोग मार्केट ठीक है चली मैं आज बात करने जा रहा हूँ राइट्स के उपर चुकि रेलवे का कंपनी है ठीक है और मैंने देखे इसके उपर मैंने कितनी बार वीडियो डाला ताकि आपको एक अच्छी वेल्थ क्रियेट करवा कि मैं दे सकूँ यहां पर देखे मैंने च्छे दिन पहले डाला चली कोई बात ने किवल सत्रव भी वह है सत्रव भी वह आने का यह कारण है कि देखे अभी मेरे सब्सक्राइबर भी कम है और साइद देखने वाले भी कम हो और इसलिए कम भी वह है कि हो सकता हो उनको यह कंपनी अभी अच्छी नहीं लग रही हो या यह भाग नहीं रही थी इसलिए सायद देखने वाले कम देखे होंगे ठीक है उसे कोई मेरे को फर्क नहीं पड़ता लेकिन ये है कि अगर आपने जब मैंने ये वीडियो डाला कम 6 दिन पहले सायद अगर आपने लिया होता तो अभी आपको कम से कम 20 से 25 रुपे का गेन मिल गया होता ठीक है और चलिए कोई बाद नहीं आप अगर उस टाइम नहीं लिया होंगे तो देखे मैंने एक वीक पहले ही डाला था और फिर उसके बाद मैंने दो मंत पहले डाला था कि आप इस पर नजर बनाये रखें आपको बहुत ही अच्छी अपरचुन्टी मिलेगी ठीक है तो ऐसे से मैंने मतलब कई बाद वीडियो डाला ठीक है और अगर आपने लिया होगा तो ठीक है नहीं लिया होगा तो फिर भी अभी भी आपको इस स्टॉक में अपरचुन्टी है चलिए मैं आपको स्टॉक पर लेके चलता हूँ और उसके बारे मैं बताने को और आप यहां पर देख सकते हैं कि आप जानना चाते हैं आप वहां पर नाम सर्च करके आप यहां पर लिक के और यहां पर देखें यहां पर सर्च बार हैं आप यहां पर सर्च कर सकते हैं करने के बाद आपको हर कंपनी की डिटेल मिल जाएगी और अभी देखिए यह राइट्स 14 रुपे 25 पैसे तेज़ ब लगवग अगर हम परसंटेज की बास करें तो 5.82 परसंट तेज है आप सीधे से समझे कि 6 परसंट तेज है ठीक है और यहां पर थोड़ा मैं अगर नीचे आपको ले की चलो तो यह देखिए यह स्टॉक बुलिस्ट ट्रेंड में मतलब अपर ट्रेंड में ठीक है और गुड कॉल्टी का स्टॉक एक्पेंसिव और वेरी एक्पेंसिव पे ही आपको मिलते हैं ठीक है तो चलिए और आपको नीचे लेके चलो यहां पर देखिए जो एनलिस्ट है वो 16 एनलिस्ट अभी निगेटिव राय दे रहा है और एक एनलिस्ट बस काली पोजिटिव रा लेकिन हमको देखना पड़ता है कि रिटन कितना दिया है उसने तो देखें अगर रिटन देखें तो तीन साल में केवल 36 परसंट का रिटन है च्छे महिने में बस खाली 6 परसंट का रिटन है ठीक है और यह आगे चलके आपको और भी ज्यादा रिटन देखने को मिलेगा ठीक है और और अगर मैं यहां पर अगर मैं बात करूं तो देखें अगर मैं सेर होल्डिंग पैटन की अगर मैं बात करूं तो आप यहां पर देखें सेर होल्डिंग पैटन देखे में चीज जरूरी इसलिए होता है कि अगर हम किसी भी स्टॉक में निवेस करते हैं तो हमें देखना बहुत ही जरूरी होता है अगर हम यहां पर बात करें मिजोर्टी सेर होल्डर तो वो पर्मोटर के पास है गिर्वी रखा हुआ सेर कुछ भी नहीं है अगर हम मिचोल फंड की बात करें तो लगबग 11 स्कीमों निवेस किया हुआ है अगर हम मिचोल फंड की अगर बात करें तो यहां पर देखें 4.60% की यहां पर इसलिए है अगर हम FIs की बात करें तो 17 FIs ने यहाँ पे निवेस किया है लगबग 1.02% की सदारी है ठीक है और यहाँ पे आप देख सकते हैं Other DIs और मैं आपको चार्ट पे लेके चलता हूँ और दिखाता हूँ आपको किस तरीके से position बन रही है चार्ट पे देखे यहाँ मैं चार्ट पे आ गया हूँ और यहा करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे निवेस कर सकते हैं और अगर आप पुराने निवेस सकते हैं तो भी आप यहाँ पे अगर आपने निवेस किया है तो भी आप यहाँ पे निवेस करके अपना एक प्राइज उसको एवरेज में आप ला सकते हैं अगर अगर मान लीजे आ आपने दिखे मैं अगर weekly chart लगाऊं तो आपको यह देखाऊं कि देखे अगर आपने यहां पर निवेज किया है ठीके तो भी अगर आप चाहते हैं तो आप अपनी quantity अभी भी बढ़ा सकते हैं ठीके और अगर आप नहीं चाहते हैं तो कोई बात नहीं रहने दीजे अगर किया हो तो तो आप यहां पर खरदारी कर सकते हैं अगर आप नहीं निवेज किया हो नए निवेज सकते हैं तो भी आप यहां पर खरदारी कर सकते हैं ठीक है और अगर मैं यहां पर मैं मंतली चार्ट लगाऊं तो आपको मैं दिखाना चाहता हूं आप यहां पर देखिए देखे ओपनिंग इसकी यहां पर होई थी और इतनी जबर्दस रॉकेट बना था यह स्टॉक ठीक है और वहां से देखिए करोना वायरिस के उसमें देखिए इस स्टॉक में थोड़ा सा गिरावाड देखने की मिला और फिर से यह देखिए यह अभी स्टॉक अपर ट्रेंड में है हाला कि बहले से यहां पर थोड़ा सा करेक्शन हुआ है लेकिन यह अभी फिर से यह स्टॉक तेजी में आ गया है अगर देखिए यह अगर लेबल आपको तोड़ने को मिलता है तो यह लेबल इसको तोड़ने में थोड़ा भी टाइम नहीं लगेगा और अगर इस ल यहां पर आपने निवेज किया है तो ठीक है अगर नहीं निवेज किया तो करिए देखिए मैं बार बार इसलिए आपको बोड़ ला हूँ कि आप देखिए कुछ लोग ऐसे होते हैं को उनको एक बार में समझ में नहीं आता है देखिए मैं हर लोगों को नहीं बोड़ ला कितनी बारी वैलूम के साथ एक ठ्रेडिट करनें देखें कितनी बारी वैलूम के साथ यह ट्रेड हुआ उसकते हैं और देखें 2.194 मिल्यन वैलूम और तो आप इसके एसाब सरस्रोच इंग तो मड़ लून में सुदिक इतनी भारी है रही बढ़ी वन तुमर में इंटर कहीं भी नहीं देख रहा हूं इधर कहीं भी नहीं देखंगे रह एक देखेंगे बाबी हम है और लग्सम्त कर दोल लगे कि आप यहां पर निवेज करिए और बहुत ही अच्छी अपर्चुंटी आपको मिलेगे देखिए कभी भी आप निवेज करिएगा तो आप हमेशा स्टॉप लॉसी लगाके निवेज करिएगा तो आपको मैं यही बताना चाहता हूँ कि आप हमेशा जब भी आप निवेज करिए आप हमेशा स्टॉप लॉस लगाके निवेज करिए तो आपको एक लॉस होने से आप बचेंगे ठीके ऐसा नहीं कि देखिए जितने मैं स्टॉक उपर जाते हैं देखें दस स्टॉक में से दस स्टॉक में से लगबग आठ स्टॉक तो सही होते हैं ठीक है ओके थेंक यू फ्रेंड